एटेलेक्षिम बॉक्स या टाडा पले बींज बॉक्स दोनों में से सबसे भेतर कौ। का latest version मिल जाता है और एक बात दोस्तों अगर आपके पास कोई भी normal TV या LCD TV है तो आप उसे easily smart TV में convert कर सकते हैं इस box की मदद से और कौन-कौन से common features मिलते हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं दोनों ही box में Bluetooth connectivity, Wi-Fi connectivity, Chromecast, Dolby Audio Support, OTT Apps, TV Channels, Google Play Service, Google Voice Assist, Recording जैसे features मिल जाते हैं अब हम बात करने वाले दोनों box के external parts के बारे में दोन ही box में में क्या-क्या मिलता है दोन ही box में में एक-एक HDMI slot दिया गया है HD picture quality viewing के लिए दो USB ports मिल जाते हैं, एक recording करने के लिए और एक software update के लिए दिया गया है उसके बाद हमें एक micro HD card slot भी मुखता है, उसके बाद हमें antenna in का port, ethernet cable port, audio video के ports दिये गया है दोस्तों अब हम बात करने वाले दोनों box की pricing के बारे में तो सबसे पहले हम बात कर लेते ATL Extreme box की, इसकी pricing 2000 plus 18% GST के साथ हमें पढ़ता है 2360 और एक बात दोस्तों इसके साथ हमें NFC charge mandatory plan लेना पढ़ता है 153 rupees का, तो total cost हो जाता है हमारा box का 2513 इसके साथ हमें ATL Extreme का OTT app free में दिया जाता है दोस्तों अब हम बात कर लेते Tata Play Binge box की pricing की, इसकी pricing 2199 है, इसमें GST added है और एक बात दोस्तों इसमें भी हमें 153 rupees का NFC charge लगने वाला है, तो total cost हो जाता है Tata Play Binge का 2352 और इसके साथ हमें 12 OTT apps का subscription free में मिलने वाला है और Amazon Prime का भी subscription एक मन्त के लिए free है दोस्तों यहाँ पे मैं एक बात की लेकर देना चाहता हूँ, आपको first month के लिए दोनों ही box में OTT app free दिया जा रहा है उसके बाद आपको अलग से charges लगने वाले OTT apps के, प्रस packs के अलग लगने वाले है अब बात कर लेते हैं कितने charges हमें देने होंगे अगर आपके पास ATL stream का box है तो आपको 149 रुपीस मंतली लगने वाला है अगर आपके पास data play binge box है तो आपको इसकी costing 299 रुपीस लगने वाली है यह केवल OTT apps का price है, package का price आपको अलग से लगने वाला है दोस्तो अब हम बात करने वाले installation process के बारे में तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ATL stream box के बारे में अगर दोस्तो अब ATL stream box purchase करते हैं तो आपको एक से दो दिन के अंदर में आपका installation process हो जाएगा वहीं बात करें Tata play binge की तो सारा process एक ही दिन में हो जाता है दोस्तो अब हम बात कर लेते हैं सबसे बेस्ट box कौन सा है बात करें दोनों box की pricing की तो सबसे बेस्ट यहां Tata play binge निकल के आता है इसकी pricing सबसे कम है और यह आपको ज़्यादा OTT apps भी offer कर रही है as compared to ATL और service के मामले में भी Tata play आगे है दोस्तो यह था ATL Extreme box वसे Tata play binge box का compare वीडियो अब कोई वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा हो तो मेरे चेह को like, share, subscribe कर दे वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद